गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज आप सभी आपकी एक क्लास शुरू हो चुकी है कक्षा दस की NCERT Math। आपके ये सभी राज्य के सभी बोर्ड के छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। और हम इस समय पढ़ रहे हैं जो चैप्टर का नाम है दो चर राशि में रैखिक समीकरण। तो साथियों आज ये इसका तीसरा क्लास है जिसमें हम Exercise3.2 का क्वेश्चन नंबर दूसरा देखेंगे, ठीक ना। मतलब ये चर राशियों का जो समीकरण वाला पार्ट है 3.1 से लेकर के 3.2 तक अभी तक आपकी तीसरी क्लास है, ठीक। क्वेश्चन देखना, बहुत ही ध्यान से समझना। इसमें जो हमारा मुख्य टॉपिक है जो समझना है वो है समांतर और संपाती रेखाएं। ये समांतर रेखाएं कब होती हैं और किस स्थिति में रेखाएं समांतर के अलावा संपाती होती हैं, पहले ये कॉन्सेप्ट समझ लेना, तब सवाल समझ में आ जाएगा। लेकिन पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं, इसके बाद हम क्वेश्चन मिटा देंगे, ठीक ना। नोट कर लो जल्दी से या फिर स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हो तो। अनुपातों A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक दूसरे पर प्रतिच्छेदित करती हैं, वो समांतर हैं अथवा संपाती हैं। देखिए अभी वो समीकरण नहीं दिखाए गए हैं, मैं आपको समीकरण दिखाऊंगा, लेकिन पहले हम आपको संपाती का और समांतर का प्रतिबंध और शर्तें बता देता हूँ, ध्यान देना। साथियों यहाँ पर तीन शर्तें होंगी जिनमें से दो आप देख लो, एक अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक ना। या तो रेखाएं प्रतिच्छेदित करेंगी या समांतर होंगी या फिर संपाती होंगी, तीनों में से कोई एक जरूर होंगी दोनों समीकरण से निरूपित रेखाएं। अब ध्यान देना, समांतर कब होंगी, संपाती कब होंगी और कब प्रतिच्छेदित करेंगी, तीनों कंडीशन देख लेना। अभी ये चीज़ आपको मिलेगा क्वेश्चन, जब दोनों इक्वेशन लिखूंगा तो ये मिलेगा आपको, आपको अनुमान लगाना रहेगा। देखो याद रखना, रेखाएं प्रतिच्छेदित तभी करेंगी जब A one upon A two does not equal B one upon B two, मतलब ए वन ए टू का मान बी वन बी टू के बराबर नहीं होगा तो रेखाएं प्रतिच्छेदित करेंगी, मतलब एक दूसरे को काट देंगी अगर ये दोनों बराबर नहीं होंगे। जैसे A one upon A two का मान अगर दो बटा तीन आ गया है तो B one upon B two का मान जैसे एक बटा सात आ जाए, मतलब इसके बराबर ना हो, कुछ ऐसा कंडीशन बननी चाहिए। अभी देखना आगे सारा खेल होगा। दूसरा, रेखाएं संपाती कब होंगी? साथियों रेखाएं संपाती तब होंगी जब दोनों समीकरण से प्राप्त जो इक्वेशन बनेगा वो A one upon A two, B one upon B two equal C one upon C two तीनों बराबर होंगे। जैसे तीनों मान लो एक बटा दो आ गए तो ये तीनों एक ही बटा दो आने चाहिए ये, तो ऐसी स्थिति में रेखाएं संपाती होंगी। एक बचता है कि रेखाएं समांतर कब होंगी, तो साथियों रेखाएं समांतर तब होंगी जब A one upon A two, क्या A one upon A two equal B one upon B two तो हो जाए, लेकिन इसमें देखो ये तीसरा वाला कंडीशन है, ये C one upon C two के बराबर ना आए, यानी कि ये चीज़ बराबर ना हो, तब रेखाएं क्या होंगी, तब रेखाएं क्या होंगी, समांतर होंगी। नोट कर लो, नोट कर लो जल्दी से। ये तीसरा भी हो गया, ये क्या होंगी? समांतर होंगी, ठीक ना। लिख लो फटाफट, लिख लो तुरंत, लिख लो लिख लो। देखो मतलब समझना, A one upon A two जो है वो तो बराबर हो, लेकिन ये जो दूसरा वाला एक और था यार, कहाँ गया वो, एक मिनट, हाँ C one upon C two ये बराबर नहीं होगा, तब ऐसी स्थिति में वो क्या होंगी, रेखाएं समांतर होंगी। एग्जाम्पल देख लो, अभी क्वेश्चन करने पे सब आ जाएगा। ये A one upon A two equal B one upon B two, लेकिन does not equal C one upon C two. देखो इसको ऐसे समझो कि A one upon A two का मान तीन बटा दो आया है, तो B one upon B two का मान भी तीन बटा दो आए, लेकिन जो C one upon C two है इसका मान एक बटा पाँच आ जाए, मतलब इन दोनों के बराबर ना आए। बस यही थी तीनों कंडीशन। चलिए देखते हैं पूरा तमाशा क्या होता है आगे क्वेश्चन में। अब जल्दी से आप लोग इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट तुरंत। अगर ना लिख पाते हो तो वीडियो को पीछे करके लिखिए, रोक करके लिखिए वीडियो को, लेकिन लिखिए फटाफट, नोट्स बनाइए। देखिए मित्रों, दो इक्वेशन आपके बुक में दिए होंगे। पहला five x plus four y plus eight equal zero, दूसरा इक्वेशन दिया होगा seven x plus six y minus nine equal zero. दिया है ना, बुक खोल के देख लो। आप देखना क्या करना है, पूरी कहानी आप समझ चुके हो कि कब रेखाएं समांतर होंगी, कब संपाती होंगी। लेकिन मुसीबत हमारे पास है कि हमें A one A two B one B two C one C two मिलेगा कैसे, तो वही मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे मिलेगा। पहले दिए गए समीकरण की आप लिख लो, एक लाइन लिखो जल्दी से। दिए गए समीकरण की, दिए गए समीकरण की A one x plus B one y plus C one equal zero से तुलना करने पर, लिखो, मैं नहीं लिखूंगा, दिए गए समीकरण की A one x plus B one y plus C one equal zero से तुलना करने पर, ये इसका मानक समीकरण होता है इस रूप का, ठीक ना। अब देखना, जब इसकी तुलना करोगे, जरा ध्यान दो, तो यहाँ पर यक्स है, इसमें भी यक्स है, इसमें पाँच है, इसमें ए वन है ना, यानी कि ए वन का मान क्या है, पाँच है। ध्यान देना, इसमें वाई है, इसमें भी वाई है, लेकिन इसमें बी वन है, इसमें चार है, यानी कहने का मतलब कि बी वन का मान कितना है, चार है। इसमें सी वन है, इसमें आठ है, कुछ नहीं है, तो सी वन क्या है, आठ है। देखो ए वन मिल गया, बी वन मिल गया, सी वन मिल गया। दूसरे समीकरण में भी यही लिखोगे, क्या लिखोगे, दिए गए समीकरण की A two x plus B two y plus C two equal zero से तुलना करने पर, तो तुलना कर लो, ए टू क्या आएगा, देखो सात आएगा, बी टू क्या आएगा, छः आएगा, सी टू क्या आएगा, नौ आएगा। मिल गया सब कुछ ना। अब मान निकाल लो यार, यही तो कह रहा था ना कि देखना था इसको क्या करना है, ये समांतर हैं कि संपाती हैं। तो चलो हम सभी को निकाल लेते हैं, A one A two B one B two C one C two सब निकाल लेते हैं, जो आएगा आपके सामने आएगा। चलिए ध्यान देना, ये आप लिख लो इतना, ये इतना एक स्टेप हो गया। चाहे इसको नीचे ऊपर लिख लेना, उसको इसके नीचे लिख लेना, इसके नीचे, ठीक, फिर आगे लिखना। नेक्स्ट स्टेप देखना, इतना कर लो, पहले इसको पूरा लिख लेना, फिर उसको उतार लेना, और उसके बाद नीचे जो लिख रहा हूँ उसको लिखना। अब लिखोगे अतः A one upon A two equal, A one का मान क्या है? अरे कुछ तो बोलो यार, दिमाग तो लगाओ थोड़ा सा, मैंने लिख दिया, चीटिंग तो कर सकते हो ना। क्या है? ए वन का मान पाँच है, मुंह बना के बैठे हो, बोल नहीं रहे हो। ए टू का मान क्या है? उधर से देखो, ए टू मतलब सेवन, ये हो गया। चलो ठीक है, B one upon B two निकाल लो। बी वन का मान क्या है? लाल टोपी वाले आप ही बोल दो थोड़ा सा, क्यों शर्मा रहे हो? बी वन का मान है चार, बी टू का मान क्या है? <clears throat> उधर से देख लो छः। इसको सरल कर लो चाहे तो, अभी कोई मुसीबत नहीं है। दो दूना चार, दो तिहाई छः। C one upon C two निकाल लो। सी वन का मान क्या है? इसे देख लो इधर से आठ। सी टू का मान क्या है? नौ। देखो सब मिल गया ना यार, सब मिल गया ना। अब हम चेक करेंगे कि रेखाएं समांतर हैं कि संपाती हैं। इतना उतार लो पहले। और हाँ, ये जो मैं ऐसे ऐसे निकाल रहा हूँ ना, आप चाहो तो इसको नीचे ऊपर भी निकाल सकते हो, ऐसे भी लिख दोगे तो कोई माई का लाल पैदा नहीं जो गलत काट देगा, ठीक ना। ऐसे भी लिख देना, कुछ भी गड़बड़ नहीं। जैसे मैंने लिखा है कॉपी में भी ऐसे लिख सकते हो, लेकिन आप कॉपी में बीच में इतना स्पेस मत छोड़ना, क्योंकि हमारा बोर्ड जो है ये आठ बाई चार का है, आपकी कॉपी छोटी सी होगी, तो इसको बगल बगल मत लिखना, आप नीचे ऊपर लिखोगे तभी मज़ा आएगा। इसको बगल बगल लिखोगे तो जगह नहीं बचेगी, ठीक ना। चलिए लिख लो, अब आगे मैं आपको बताता हूँ इसमें लिखना कैसे है। अब लिखिए, नीचे लिखिए, नीचे लिखिए। और इसमें मित्रों एक बात मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि बुक से मैंने मतलब नहीं कंफर्म किया, वो क्या है ध्यान देना। हाँ, देखो ये पाँच एक्स धन चार वाई धन आठ था ना, यही था जो भी है। हाँ एक मिनट देखना, आपके बुक में जो क्वेश्चन दिया गया उसमें चिन्ह का थोड़ा सा इश्यू है, देखना कोई गलती नहीं क्वेश्चन में, जैसे क्वेश्चन लिखोगे तरीका वही रहेगा। तो साथियों इसमें बुक में माइनस दिया है, ये ये माइनस चार वाई दिया है, तो आपके में अंतर क्या होगा, ये चार जो है माइनस में आएगा, कहने का मतलब ये माइनस में आएगा, आप ऐसे थोड़ा सा चिन्ह लगा लेना, नहीं लगाना तब भी कुछ गड़बड़ नहीं, लेकिन हाँ एग्जाम में ऐसा ना करना, एग्जाम में अगर क्वेश्चन माइनस लगा के आएगा तो आपका उत्तर जो है माइनस में आएगा। हाँ जैसे मैंने बता दिया, अगर वैसे पेपर में आ गया तो ऐसे लगा देना, कुछ गड़बड़ नहीं है। देखो माइनस में क्यों आएगा, क्योंकि ये जो चिन्ह इसके पहले जो होता है ना, उतारते समय वो चिन्ह के साथ लिखा जाता है, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल।
और इसमें क्या है, थोड़ा सा इशू ये है कि देखो ये सी वन जो सी टू का मान है ना नौ, उसके पहले माइनस है ना, तो सी टू भी क्या आएगा, माइनस में आएगा। साथियों ये चीज़ ध्यान देना, मैंने नहीं ध्यान दिया उसके लिए सॉरी, लेकिन ध्यान देना। ऐसे ही क्वेश्चन दिया है ना, मैंने थोड़ा सा आपको समझाने के चक्कर में जल्दी कर दिया, तो बस ये ठीक है। अब देखना थोड़ा सा आंसर में बदलाव हो जाएगा। जहाँ पर ये मान आया था बी वन वाला, ये माइनस में हो जाएगा, कहने का मतलब ये माइनस दो बटा तीन आएगा, ठीक। जहाँ पर सी टू का मान आया था ये भी माइनस में हो जाएगा, ये माइनस नौ बटा आठ आएगा। अब नीचे लिखना, लिखो अतः अतः A one upon A two does not equal B one upon B two और does not equal C one upon C two. इसलिए रेखाएं परस्पर क्या करेंगी, पहला वाला कंडीशन सही है ना, प्रतिच्छेदित करेंगी, यही तो था। क्या करेंगी, रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेदित करेंगी। बात समझ में आई ना, क्यों नहीं बराबर हैं, क्योंकि देखो यार A one upon A two जो आया है पाँच बटा सात, अब मैं समझा रहा हूँ, अब कुछ ना करना, वो B one upon B two के बिल्कुल बराबर तो नहीं आया ना, दोनों में बहुत अंतर है। और ये जो C one upon C two का मान आया है वो भी किसी से बिलोंग नहीं कर रहा है, मतलब इन सभी में कोई कंडीशन अप्लाई नहीं, किसी तरह बराबर नहीं है, अतः रेखाएं क्या होंगी, प्रतिच्छेदित करेंगी। चलिए दूसरा इक्वेशन लिखना, बहुत फास्ट करना, फटाफट जल्दी जल्दी आगे बढ़ते चलो, बहुत कम टाइम बचा है, और जितना मैं पढ़ाऊँ उतना ही कर लेना ना, पास होने से कोई रोक नहीं सकेगा, और जो पहले पढ़ाया गया उसको भी देख लेना, पहले बहुत कुछ पढ़ा दिया गया है। इसी तरह से स्टूडेंट्स जब आप दूसरा इक्वेशन लिखोगे, जो कि आपके ये दूसरे सवाल का दूसरा पार्ट है, तो इसमें आप पूरी प्रक्रिया करोगे जो मैंने अभी पहले में बताया था, तो आपको A one A two B one B two और सी वन सी टू का जो मान आएगा वो तीनों का एक बटा दो आएगा, यानी कि तीनों रेखाएं क्या होंगी, ये तीनों क्या होंगे, बराबर होंगे। तो जब ये तीनों बराबर होते हैं ऐसी स्थिति में क्या होता है, रेखाएं संपाती होती हैं। क्या होती हैं, संपाती होती हैं। इसके बाद जो इसमें का तीसरा इक्वेशन है उसको भी सुन लो आप सभी ध्यान से। तीसरा इक्वेशन है two y minus sorry two x minus y plus nine equal zero और six x minus three y plus ten equal zero, ये तीसरा है ना। इसका जब आप करोगे तो क्या होगा पता है, तीसरे वाले का जब आप करोगे तो ए वन, ध्यान देना तीसरा के लिए, तीसरा में A one A two equal B one B two तो आएगा, निकाल के देखना, अभी मैं बता देता हूँ कितना आएगा, लेकिन सी वन सी टू ये क्या होगा, इन सब के बराबर नहीं होगा। तो मित्रों ऐसी स्थिति में हमने अभी कंडीशन बताया था तीसरी वाली कि जब ऐसा होता है तो रेखाएं क्या होती हैं, समांतर होती हैं, ठीक ना। तो इस तरह से आपका ये दूसरा क्वेश्चन एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को, थैंक यू. जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जल्दी से जल्दी हम आपका पूरा कंप्लीट कोर्स उपलब्ध कराएंगे। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं आप उन्हें रट डालें, याद कर लें, अच्छे से समझ लें और फिर देखते रहें PVRstudy कहीं से भी और कभी भी।